Hello friends, welcome back to our channel study IAS and PCS. और चलिए आज हम जल्दी से देख लेते हैं फोर्थ एंड फिफ्थ जनवरी के आ, पेपर। ठीक है, आंसर की देखिए, आंसर की की आप लोग डिमांड करते हैं। एक्चुअली क्वेश्चंस जो मिल पा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हम आंसर बता रहे हैं। यहाँ पे क्या है कि जो क्वेश्चन है वो मेमोरी बेस्ड है, है ना, तो यहाँ पे हम लोग एग्जैक्टली तो नहीं समझ पा रहे हैं, बट हमने पूरी कोशिश करी है कि उसके अकॉर्डिंग हम लोग सही क्वेश्चन बना सकें। ठीक है, तो ये एक्सपेक्टेड है सारी चीज़ें, लोगों को जो याद था उसके अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स ने जो है गाइस वो क्वेश्चन दिए हैं। आपके भी कुछ क्वेरीज हों तो आप भेज सकते हैं, आपकी शिफ्ट में आए हों तो, है ना। तो फोर जनवरी एंड फाइव जनवरी का हम लोग यहाँ पे एनालिसिस देख रहे हैं, बट आंसर की जिसकी जो सफिशिएंट क्वेश्चन समझ आया है उसकी मैंने बना दी है। बाकी आप पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मैं एंड में कुछ टिप्स बताऊंगी, उसके अकॉर्डिंग आप आगे की प्रिपरेशन कर सकते हैं। ठीक है, बाकी शेयर एंड लाइक ज़रूर करिएगा। देखिए सब्सक्राइब करना ज़रूर, क्योंकि यहाँ पे आपको बिल्कुल करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ठीक है, जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो सही होगी तभी मैं आपको दूंगी। हमें इतनी जल्दी नहीं होती है वीडियो बनाने की कि हुआ नहीं और हमने वीडियो बना दी, चाहे वो गलत हो या सही हो। ठीक है, एक तो आपको बिल्कुल सटीक जानकारी मिल जाएगी, करेक्ट इन्फॉर्मेशन, आपके कोई भी कन्फ्यूजन होगा वो दूर हो जाएगा। और सब्सक्राइब करने के साथ में जो बेल नोटिफिकेशन आता है ना फ्रेंड्स, उसको ज़रूर से क्लिक कर लेना। उससे क्या होगा कि आपको सबसे पहले मेरी वीडियो बनेगी तो आपके पास पहुंच जाएगी। ठीक है, तो जो एक ये डाउट वाला पोर्शन रहता है, र्यूमर्स रहती हैं, तो उस सबसे आपका जो है कोई भी वास्ता नहीं रहेगा, फिर आपको ऐसी वीडियोज़ नहीं देखनी पड़ेगी। ठीक है, और मैं अभी आंसर की कैसे देखना है उस पर भी एक वीडियो बना दूँगी, तो आप लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ये ज़रूर करिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं, जो सबसे पहला जो क्वेश्चन था आपका वो था cleanest city in India in 2020। ठीक है, क्लीनेस्ट सिटी के बारे में पूछा गया था, तो मैक्सिमम बच्चों को तो ये पता था। आप बताइएगा आपने क्या किया। इंदौर है। ठीक है, जो क्लीनेस्ट है उसमें क्या है, इंदौर है। ओके, अभी तक तो यही चल रहा है, चेंज नहीं हुआ है। अभी आप नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, I P V six में कितने बिट्स होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस पे ध्यान देना था, बिट्स कितने होते हैं, बाइट्स नहीं पूछा था। तो बिट्स जो होते हैं वन ट्वेंटी एट, जिसने भी किया बिल्कुल, बिल्कुल उसका सही है। और I P V होता क्या है मैं बता देती हूँ। ये होता है आपका फ्रेंड्स इंटरनेट, इंटरनेट प्रोटोकॉल। ठीक है, तो इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन जो अभी चल रहा है वो सिक्स चल रहा है, पहले जो था वो फोर भी चलता था। ठीक है फ्रेंड्स, पहले क्या चलता था, पहले I P V four भी चलता था, और अभी क्या है I P V जो वर्जन चल रहा है वो सिक्स चल रहा है। ठीक है, this is upgraded. Okay, और इसमें जो बिट्स होते हैं वो होते हैं वन ट्वेंटी एट, है ना। अगर क्वेश्चन आगे अगर आप इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैं आपको बता देती हूँ अभी से कि जो बाइट्स होते हैं ना, हो सकता है नेक्स्ट कभी ऐसा पूछ लिया जाए कि कितने बाइट्स होते हैं। तो आपने क्या बिट्स की तैयारी कर ली, आपने इसे याद कर लिया पी वाई क्यू में देख के, लेकिन आपको इसके ऊपर देखना पड़ेगा कि बाइट्स कितने होते हैं। तो सिंपली अगर आप देखें तो जो वन बाइट होता है देखिए बिट सबसे छोटा होता है, ध्यान रखिएगा, है ना। तो वन बाइट इक्वल्स टू होता है एट बिट के बराबर, ठीक है। तो my dear friends, अगर हम इस हिसाब से देखें तो एट बाइट, अगर इसे एट से आप डिवाइड कर देंगे, ठीक है, एट से अगर आप इसे डिवाइड कर देंगे तो आपका आ जाएगा, देखिए यहीं पे करके दिखा दे रही हूँ आपको सिंपली, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन बाइट, ठीक है। I hope आप लोगों को क्लियर समझ में आ रहा होगा। इस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है, यानी अगर आपको एक कोई चीज़ दी हुई है तो आप क्या करो, इसको गूगल पे जाओ, ठीक है। मैं ये नहीं कहती मुझी पे डिपेंड करो या मेरे वीडियो देखो या किसी के वीडियो देखो, लेकिन आप एक बिल्कुल सही दिशा में अपनी डायरेक्शन में प्रिपरेशन करें, because friends जो अभी पेपर हुआ है उसने बहुतों की आंखें खोल दी हैं, क्योंकि बहुत एनालिटिकल पेपर था, टाइम कम होता है जैसा कि आप लोगों ने फेस करा होगा वहाँ पे, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि अगर आपने प्रैक्टिस नहीं करी है ना और चीज़ों को डिटेल में नहीं पढ़ा था तो क्वेश्चन तो आपके ऐसे आ रहे होंगे जो कि आपने पढ़े थे, लेकिन वो क्वेश्चन जो हैं वो आपको समझ ही नहीं आएंगे, क्या समझ ही नहीं आएंगे, है ना, अगर आपने उसे उसके बेसिक्स के साथ में नहीं पढ़ा हुआ है, ठीक है। कई क्वेश्चन सिंपल भी थे, बट ऐसा नहीं कह सकते पूरा पेपर ही ईजी था, ये कहना सरासर गलत होगा। बाकी देख लेते हैं, इसमें तो आंसर आपका ये हो गया नंबर सीरीज, ठीक है। नंबर सीरीज से क्वेश्चन था, नंबर सीरीज इजी थी, लेकिन किसी किसी को इसमें प्रॉब्लम आई है। देखिए सॉल्व करी है लेकिन गलत करी है लोगों ने, काफ़ी स्टूडेंट थे जिन्होंने बताया है। अभी देखिए ये रिलेशन क्या है, इसमें इंटू थ्री हो रहा है और प्लस वन हो रहा है, ठीक है। और इसमें क्या हुआ है, सिक्सटीन इंटू थ्री हुआ है, ठीक है, फोर्टी एट हो गया। फिर आप देखेंगे प्लस थ्री हुआ है, forty eight, forty nine, fifty, fifty one. उसके बाद में नेक्स्ट वाले में जाएंगे तो यहाँ भी इंटू थ्री ही हुआ है फिफ्टी वन में, ठीक है, बट प्लस क्या हुआ देख लेते हैं। अगर इसे इंटू करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री, और ये वन फिफ्टी थ्री हो गया। अब देख लो वन फिफ्टी एट है तो कितना प्लस हुआ है फाइव, यानी हमें दिख रहा है कि यहाँ टू और फिर यहाँ टू, यानी प्लस टू। यहाँ पे कितना प्लस होगा आगे वाले में सेवन, और यहाँ पे हम इंटू थ्री करेंगे तो वन फिफ्टी एट इंटू थ्री करेंगे तो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, और टू कैरी करेंगे थ्री फाइव ज़ा fifteen, sixteen, seventeen, seven, one carry करा तो थ्री वन ज़ा थ्री और फोर, ठीक है। सिंपली आपके सामने कर रही हूँ जिससे आपको भी समझ आए कैसे करना है। सेवन फोर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये इलेवन हो जाएगा, ये एट हो जाएगा, ओके। तो my dear friends यहाँ पे आपके हो जाएगा फोर एट वन, ठीक है, ठीक है, ये हो जाएगा। आप चेक कर लेना, ठीक है। इस तरीके से ये आपका पूरा ये वाला सॉल्व हो जाएगा, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसके बाद में आपका था water resources planning based assertion, ठीक है। अब ये पूरा समझ में नहीं आया, आप देखिए वाटर रिसोर्सेज के ऊपर आप थोड़ा सा प्रिपेयर कर लेना। अगर आपकी शिफ्ट में भी क्वेश्चन आया था तो आप बताइएगा क्या था, आप अगर आपको याद हो तो, है ना। तो जिन्होंने मुझे भेजे थे आ, मतलब इसके लिए, तो उनसे यही बात हुई है, वो इतना ही बता पाए, उन्हें बाकी याद नहीं था। वाटर रिसोर्सेज प्लानिंग के ऊपर था, ठीक है। एजर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन था, तो दो स्टेटमेंट दी हुई थी, उसमें क्वेश्चन था ये।
बाकी आपका सोलर पॉन्ड रिलेटेड था, ठीक है। सोलर पॉन्ड रिलेटेड देखिए मैंने यहाँ पे एक स्लाइड ऐड करी हुई है, मैं दिखा देती हूँ, ये देखिए, ठीक। बाकी आप इसे भी गूगल पे जाइएगा, आप देखिएगा सो, सोलर पॉन्ड के ऊपर आपका पूरा आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये रहा, a solar pond is a pool of salt water, ठीक है, नमक का पानी होता है उसी का पूल होता है ये, which collects and store solar thermal energy, ठीक है। क्या काम करता है वो, स्टोर करता है सोलर थर्मल एनर्जी को। The salt water naturally forms a vertical salinity, ठीक है, एज हेलोक्लाइन, ठीक है। Low salinity water floats on top of high. देखिए इतना डिटेल में कभी nta net नहीं पूछने वाला है, तो सिंपली अगर आपको समझना है तो ये होता क्या है, तो this is a pool of salt water. क्यों कलेक्ट स्टोर्स करते हैं, because solar thermal energy के लिए। ये आपके कंसर्न की चीज़ है, ये आपको पता होनी चाहिए। बाकी आप हिंदी में चाहें तो इसे हिंदी में देख लेना। मुझे सॉरी गाइज इतना हिंदी में नहीं समझ आया तो मैंने फिर उसे ऐड नहीं करा, क्योंकि जो मुझे ही समझ नहीं आया तो मैं हिंदी में आपको कैसे क्लियर करती। बट ये था कि हाँ एक ओवरऑल आइडिया देना था आपको, तो मैंने इसे स्लाइड को ऐड कर दिया था, ठीक है। तो ये सोलर पॉन्ड आपको समझ में आ गया होगा, बाकी आप इसे देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था वो आया था स्क्वायर ऑफ अपोजिशन के ऊपर। देखिए स्क्वायर ऑफ अपोजिशन के कई तरह के क्वेश्चन होते हैं, उसके ऊपर क्वेश्चन बने थे all and some, some and some not, है ना, इस तरीके से। तो वो जब मैं सीरीज चालू करूंगी तो आपको बता दूंगी, उसके शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस लेके आऊँगी, बहुत ईजी ट्रिक के साथ आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। ऑल एंड नन, ठीक, इस तरीका होता है। मैंने ओवरऑल आपको बता दिया। इसके बाद में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था, देखिए ये था बायोलॉजिकल ऑक्सीजन, ये बायोकेमिकल ऑक्सीजन, ठीक है, बायोकेमिकल बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड के ऊपर, यानी कि बीओडी, ठीक है, ये बीओडी के ऊपर क्वेश्चन आया था, ठीक है। इसके ऊपर आप, आपका होमवर्क यही है कि आप इनको गूगल करना और इन्हें डिटेल में जाकर के पढ़ना, ठीक है। अब यहाँ एक एक स्लाइड में ऐड करके आपको पढ़ाऊँ तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि अभी रिसेंटली कोई एग्जाम नहीं होने वाला है, नई वीडियो सीरीज तैयार हो रही है, तो आपको वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ओके। तो ऐसा तो है नहीं कि अभी रिसेंटली आपको ये पेपर फेस करना है, है ना, तो थोड़ा सा टाइम दीजिए, फिर आपके लिए अच्छी वीडियोज़ भी आ जाएंगी। अभी नल हाइपोथेसिस के ऊपर देखिए, हाँ एंड हो आपने जब तैयारी करी है तो आपने ज़रूर पढ़ा होगा, ठीक है। तो ये नल हाइपोथेसिस के ऊपर कुछ क्वेश्चन था, बट उसका डिटेल नहीं हमें पता है, ओके। ए ई आई ओ, यही आपका ए आई ओ, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी था उसके अंदर। और इसके बाद में आपका देखें तो वेस्ट मटेरियल के ऊपर भी क्वेश्चन था। वेस्ट मटेरियल के ऊपर क्वेश्चन क्या बन सकता है, हजार्डस पे भी बन सकता है या उसका रीयूज भी बन सकता है, है ना। तो अब क्या था वो तो नहीं पता, लेकिन हमें ये पता है कि वेस्ट मटेरियल से भी क्वेश्चन आया था, ओके। तो ये हमारे एक इम्पॉर्टेंट कोर एरिया हो सकता है नेक्स्ट प्रिपरेशन के लिए। और इसके बाद में इंट्रा कम्युनिकेशन था, गाइस दो तरह के होते हैं, एक तो इंटर कम्युनिकेशन होता है और एक होता है इंट्रा कम्युनिकेशन, जो कि आपका नीचे दिया हुआ है। इंटर कम्युनिकेशन होता है जैसे कि टू पर्सन्स बिटवीन हो रहा है और मोर देन, ठीक है। और इंट्रा में हो जाएगा कि आप अपने आप से ही बात कर रहे हैं, मतलब अपने आप से ही कम्युनिकेट कर रहे हैं, ठीक है। एक इसके अंदर पॉइंट नहीं दिख रहा है, वो था आपका ब्रेन डेवलपमेंट के ऊपर, ठीक है। तो ब्रेन डेवलपमेंट के ऊपर जो था तो वो I think इससे ज़्यादा तो नहीं इन्फॉर्मेशन मिली, बट जहाँ तक मेरा मानना है ये इंटेलिजेंस के ऊपर ही होगा, है ना। इंटेलिजेंस पे हमारे बहुत सारे मैंने थ्योरीज भी बताई थी आपको पहले, अगर आपने देखा हो कि पूरी जितने भी पेपर अभी तक आए हैं उसका निचोड़ मैंने बनाया था, ठीक है, तो वो पूरा समराइज्ड वे में था। तो जहाँ तक है I Q और इंटेलिजेंस से रिलेटेड ही होगा, वो भी किसी थ्योरिस्ट से ही निकल के आया होगा। ओके, इसके बाद में हम नेक्स्ट देख लेते हैं, ट्वेल्थ तक ये क्वेश्चन हो गए आपके। इसके बाद में देख लीजिए थर्टीन में आपका है ओजोन लेयर को नुकसान, ठीक है, ओजोन लेयर को जो भी मतलब हार्म जो कर रहा है सबसे ज़्यादा वो कौन सा है। अब देखिए है तो सभी, लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सी एफ सी निकल के आएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। क्या निकल के आएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। जिन्होंने थोड़ा भी पढ़ा होगा ना तो उनको ये आंसर क्लिक कर गया है। बाकी इसके बाद में आपका सिटीज़ अरेंज करनी थी इंक्रीजिंग ऑर्डर में। देखिए इंक्रीजिंग ऑर्डर यानी बढ़ते हुए ऑर्डर में करनी थी ऐसे करके, ठीक है। जैसे कि मान लें यहाँ पे फाइव है तो यहाँ फोर थ्री, अगर आप वहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं ना तो आप ऐसे रफ फिगर बना के देख लिया करो। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, बढ़ते हुए फिगर में यानी कि सबसे कम किसकी होगी, राइट। तो यहाँ पे सबसे कम जो देखी जाएगी वो किसकी रहेगी, उसके बाद में सबसे ज़्यादा की तरफ जाएंगे हम, है ना। तो सबसे पहले आपका आ जाएगा इधर, ये है आपका चंडीगढ़। देखिए सबसे ज़्यादा तो यूपी की रहेगी तो फिफ्थ नंबर पे तो यही आने वाला है, ठीक है। और फिर उसके बाद में चंडीगढ़ के बाद में आपका ये वन, ये हो जाएगा सेकंड नंबर पे अभी के सेंसस से देखें। उसके बाद में आपका आएगा हरियाणा, ठीक है, ये थर्ड पे, फिर आएगी फोर्थ पे तमिलनाडु, then UP, ठीक है। यूपी की पॉपुलेशन, ये पॉपुलेशन से रिलेटेड ही क्वेश्चन रहा होगा, ठीक है, इसलिए मैंने पॉपुलेशन वाइज इसे करवा दिया है। सेंसस का क्वेश्चन था, ठीक है, एक क्वेश्चन इसमें से सेंसस का भी। इसके बाद में देख लेते हैं ग्लोबल वार्मिंग गैसेस पे था, तो मैं समझती हूँ गैसेस का ही पूछा होगा। प्राइमरी ग्रीन हाउस गैसेस जितनी भी होती है ना गाइस, वो सारी क्या होती हैं, ग्लोबल वार्मिंग गैसेस होती हैं, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग हो किस लिए रही है, इन्हीं से हो रही है। तो अब देख लेते हैं कौन कौन सी है। तो मैंने यहाँ पे इसी सभी के नेम मेंशन कर दिए हैं, H two O, C O two, ठीक है, C H four, N two O and ozone O three, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे देख सकते हैं। इसके बाद में आपका रेक्टेंगल में ये देखिए एक क्वेश्चन था, टेन परसेंट लंबाई और इधर बीस परसेंट क्या करा गया है, चौड़ाई में वृद्धि की जाए तो उसके क्षेत्रफल, ठीक है, कितना होगा। तो इस तरीके का क्वेश्चन भी था, तो इसमें आंसर देखिए मैंने सॉल्व करके ही रख दिया है, जैसे कि टाइम ज़्यादा ना लगे, आप इसे देख लेना। ये फॉर्मूला है इसका, ठीक है, ये फॉर्मूला आप चाहे तो नोट कर सकते हैं, ऑलवेज यही लगेगा, A plus B plus A B upon hundred. तो यहाँ पे जो जो हमें दिया हुआ है टेन और ट्वेंटी परसेंट वो लिख लिया, और फिर इसके बाद में इसको इंटू कर दिया, ten into twenty upon hundred, तो वहाँ पे जीरो जीरो वहीं टू हो गया और इसमें थर्टी थर्टी टू, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। आप नहीं भी चाहते ज़्यादा लिखना तो भी सॉल्व हो जाता। इसके बाद में next question disaster management act से रिलेटेड था, जो 2005 में आया था, है ना। अब ये क्या था क्या नहीं था वो तो डिटेल नहीं पता है हमें, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था अरेंज गूगल मीट। देखिए Google Meet step by step पूछा था, अब काफ़ी लोगों के लिए सिंपल था बट बहुत सारे लोग थे जो नहीं जानते थे। तो गूगल मीट के लिए जो सबसे पहला स्टेप जो होता है ना वो ऐप होता है। अभी इतना तो बच्चों ने काफ़ी फर्स्ट वाला तो सभी ने ऑलमोस्ट सही किया था। उसके बाद में आपका देखिए न्यू मीटिंग जो स्टार्ट होती है वो click to start new meeting पे करना होता है। आप कोई भी ऐप आपके पास पहले होना तो चाहिए। फिर उसके बाद में आप न्यू मीटिंग पे क्लिक कर देंगे, then choose your Google account. अब आपका कोई गूगल अकाउंट होगा उससे आपको जान गो थ्रू करना पड़ेगा, या फिर आपके पास में आईडी होनी चाहिए, ठीक है। जो मीटिंग आप लेने जा रहे हैं, हो सकता है पर्टिकुलर टाइम पे किसी की मीटिंग अटेंड कर रहे हैं, जैसे कि कंपनीज वगैरह में होता है, एम्प्लॉयज़ की होती है मीटिंग्स वगैरह, उसमें आईडी होती है, तो वो आईडी डालेंगे तो वहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, वो मीटिंग के लिए आपको इन्वाइट करेगा। इधर फिर आपका क्लिक ज्वाइन मीटिंग, जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे ज्वाइन मीटिंग पे, तो वो मीटिंग में आप क्या होंगे, एंटर हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद में कुछ क्वेश्चंस और थे, उन्हें देख लेते हैं, लास्ट ही हैं ये। एनआईसी के ऊपर क्वेश्चन था, तो एनआईसी के तो सिंपल एक फुल फॉर्म, एनआईसी पे क्या था क्वेश्चन एग्जैक्टली वो नहीं पता, तो यहाँ पे देख लीजिए आप, national informatics centre under MeitY. MeitY का क्या है, ministry of electronic and information technology, headquarter कहाँ है इसका, दिल्ली में, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है, बाकी आप इसे गूगल करके और देख सकते हैं, ठीक। इसके बाद में नेक्स्ट था ब्रेटन वुड समिट के ऊपर, ठीक है। तो ब्रेटन वुड के ऊपर आप चाहें तो इसे गूगल करके पढ़ लेना, क्वेश्चन एग्जैक्टली क्या था वो तो नहीं पता है, बट हाँ ब्रेटन वुड के ऊपर भी क्वेश्चन आया है। इसके बाद में ये था आपका अरेंज करने के लिए, देखिए इसमें था आपका वर्ल्ड हेरिटेज डे, ठीक, और आपका इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट, फिर वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, फिर world population day and ozone day, ठीक है। तो इसके अंदर था जो आपका एक यहाँ पे है, ये जो लागू किया गया था वो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को किया गया था, ठीक है। और जब ये आया है पावर में तब ये आया है ट्वेंटी एट नवंबर 2012 को। बाकी यहाँ पे सारे डेज लिखे हुए थे, इनको सभी को आप देख सकते हैं, वन बाय वन करके इन्हें अरेंज कर सकते हैं। जैसे 1982 वाला सबसे पहले आया था, है ना, इनका एक्चुअली ये दिए हुए थे और उसके बाद में इन्हें अरेंज करना था और ये यहाँ से मैंने मेंशन करे हैं, ठीक है। डेट एंड ईयर मैंने मेंशन करे हैं। अब ईयर वाइज पूछा था या डेट वाइज पूछा था वो नहीं पता है, तो इसलिए यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे आपका फिफ्थ जून 1986, तो सबसे पहले तो यही आया था, ठीक है। उसके बाद में 86 वाला ये आपका सेकंड नंबर पे आ जाएगा, ठीक है। 89 ये पॉपुलेशन डे आपका थर्ड पे आ जाएगा, ओके। फिर 87, सॉरी ये थर्ड पे आएगा और वेट अ मिनट, ये वाला आपका फोर्थ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाला आपका फोर्थ पे आ जाएगा, ये थर्ड पे आ जाएगा, ओके, ये फर्स्ट पे आ जाएगा और ये सेकंड पे आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो है ये फॉरेस्ट वाला फिफ्थ पे आ जाएगा। आप अरेंज कर लेना, मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए हैं। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही होगी। लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और ये है पर्सन की करंट इनकम ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज़ की जाए। मान लीजिए पर्सन की इनकम एक्स है और एक्स से अगर हम उसकी इनकम इंक्रीज़ करते हैं तो उसकी मतलब एक्चुअली ये क्वेश्चन थोड़ा बहुत ही याद था तो मैं बता देती हूँ। सपोज कोई भी अमाउंट दी गई होगी, बहुत सिंपली क्वेश्चन था और ट्वेंटी परसेंट से उसे इंक्रीज करना था आपको, ठीक। तो अगर इसे हम इंक्रीज करते तो कितना हो गया, फाइव हो गया, यानी कि ये हो जाएगा सिक्स एक्स अपॉन फाइव हो जाएगा। यानी कि अगर उसकी फाइव थी तो कितनी हो गई, सिक्स हो गई। अगर कोई अमाउंट दिया था, सपोज सपोज फाइव थी उसकी, तो हमने क्या देखा कि सिक्स हो गई उसकी इनकम ट्वेंटी परसेंट बढ़ने से, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि वहाँ पे दिया था कि टेन थाउजेंड थी, ठीक है, तो अब उसकी इनकम कितनी है, तो टेन थाउजेंड का क्या हो जाएगा आपका, टेन थाउजेंड इंटू हो जाएगा यहाँ पे सिक्स और डिवाइडेड में आ जाएगा फाइव, तो फाइव से आप इसे काटेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू थाउजेंड और सिक्स टू तो ये हो जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो ये मैं करके बता रही हूँ, बट ये वाला पोर्शन तो आपको करना ही नहीं पड़ेगा, वैसे ही आप समझ जाओगे। Ten thousand divided by five होता तो कितना, two thousand, two into six करेंगे तो ट्वेल्व, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो बहुत जल्दी हो जाता, बहुत फास्ट हो जाता, बट देखने में क्वेश्चन की फिगर ऐसी हो सकता है इस तरह की दी गई हो, है ना। तो बच्चे क्या क्वेश्चन देख के छोड़ देते हैं, बट क्वेश्चन बहुत ही ईजी था। जिन्होंने अटैम्प्ट करा उन्होंने कहा बहुत सिंपली हो गया था, बट टाइम बहुत कम था, काफ़ी लोगों का टाइम की वजह से छूट भी गया है, ठीक है। तो चलिए।